Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं आप सभी के साथ शेयर कर रही हूँ रोज़ बोले जाने वाले English के sentences, यानी कि ऐसे sentences की आज हम लोग practice करने वाले हैं जो अक्सर हम लोग अपने Daily life में बोलते हैं। ओके, तो मैंने आपसे अक्सर कहा है कि अगर आप English नहीं बोल पा रहे हैं, आपने ग्रामर्स पढ़ यानी कि ग्रामर अच्छे से पढ़ ली है, फिर भी आप कहीं ना कहीं English बोलने में हिचकिचाते हैं, तो practice की कमी है। डेली practice करा करें। मैंने सबसे पहले यहाँ पे लिखा कि अगर आपको कहना है किसी से कि मैं केवल दो घंटे सोया, मैं केवल दो घंटे सोया, तो आप कैसे बोलेंगे? आप सिंपल कहें I only slept, I only slept two hours, I only slept two hours, मैं केवल दो घंटे सोया। यहाँ पे स्लीप नहीं होगा क्योंकि ये पास्ट है। ओके, मैंने केवल तीन डॉलर खर्च किए, मैंने केवल तीन डॉलर खर्च किए। I only spent three dollars, I only spent three dollars. Next number three, अगर आपको कहना है कि वो हमेशा, वो हमेशा मेरे साथ है, वो हमेशा मेरे साथ है, तो आप कहें he is always, he is always with me, he is always with me, वो हमेशा मेरे साथ है। नेक्स्ट है, ये वास्तव में सस्ता था, ये वास्तव में सस्ता था, तो यहाँ पे मैंने बोला था यानी कि पास्ट की बात की, तो मैं कहूँगी was, it was really cheap, it was really cheap, it was really cheap. ये वास्तव में बहुत अच्छा है, ये वास्तव में बहुत अच्छा है, तो आप कहें that's really, that's really great, that's really great. तो यहाँ पे आपने देखा कि वास्तव की English है रियली, ठीक है, तो दैट्स रियली ग्रेट, ये वास्तव में बहुत अच्छा है। इट वॉज रियली चीप, ये वास्तव में सस्ता था। इसी तरह से एक और सेंटेंस देखिए, सेंटेंस नंबर सिक्स, अगर आपको कहना है यह वास्तव में दिलचस्प, ये वास्तव में दिलचस्प था, तो आप कहें it was really really interesting, it was really interesting. Okay, next sentence, sentence number seven, अगर आपको कहना है मुझे वास्तव में उसकी क्षमता पर भरोसा है, मुझे वास्तव में उसकी क्षमता पर भरोसा है, तो आप कहें I really trust his ability, I really trust his ability. Next sentence, sentence number eight, ये वास्तव में एक अच्छा विचार है, ये वास्तव में एक अच्छा विचार है, तो आप कहें that's a really great idea, that's a really great idea, that's a really great idea. तो आपने देखा कि सभी sentences में वास्तव जो मैं अभी बता रही हूँ Sentence number six seven eight सभी में वास्तव वर्ड आपको देखने को मिला है। तो इस वास्तव की English होती है रियली ओके चलें, अब अगर आपको कहना है सेंटेंस नंबर नाइन देखें सेंटेंस नंबर नाइन में मैंने लिखा, अगर आपको कहना है किसी से English में कि चलो जल्दी चलते हैं, चलो जल्दी चलते हैं तो आप कहें let's go early let's go early ठीक है? नेक्स्ट देखें सेंटेंस नंबर टेन अगर आपको कहना है कि हमें जल्दी निकल जाना चाहिए, कैसे बोलेंगे English में? हमें जल्दी निकल जाना चाहिए तो आप कहें we must leave we must leave early we must leave early हमें जल्दी निकल जाना चाहिए। नेक्स्ट सेंटेंस सेंटेंस नंबर इलेवन अगर आपको कहना है English में किसी से कि तुम बहुत जल्दी आ गए, तुम बहुत जल्दी आ गए तो आप कहें you have come too early you have come too यहाँ पे टी डबल ओ टू है। इस टू का मतलब होता है बहुत, ठीक है? कहीं कहीं पे इसका मतलब बहुत होता है तो कहीं कहीं पे इसका मतलब भी भी होता है। तुम बहुत जल्दी आ गए you have come too early too early मतलब बहुत जल्दी बहुत जल्दी, ठीक है? नेक्स्ट सेंटेंस देखिए सेंटेंस नंबर ट्वेल्व अगर आपको कहना है कि तुम जल्दी क्यों आए, तुम जल्दी क्यों आए तो आप कहें वाई क्योंकि English why why did you come early why did you come early तुम जल्दी क्यों आए? Why did you come early okay next sentence sentence number thirteen देखें। मैं वहाँ बहुत जल्दी पहुँच गया। तो आप English में कैसे बोलेंगे? आप कहें आई अराइव्ड देयर वहाँ की English there too early बहुत जल्दी। टू अर्ली बहुत जल्दी। मैं वहाँ बहुत जल्दी पहुँच गया। I arrive there too early वो आमतौर पर जल्दी उठ जाती है। तो यहाँ पे आमतौर पर इसकी English क्या होगी? यूजुअली ठीक है? She usually gets up early she usually gets up early ठीक है? तो आप कैसे बोलेंगे? आप कहेंगे she usually gets up early यहाँ पे देखिए अप और अर्ली के बीच में गैप दीजिएगा, ये टाइपिंग मिस्टेक है, ठीक है? तो अप और अर्ली के बीच में यहाँ पे स्पेस होगा। नेक्स्ट सेंटेंस देखिए सेंटेंस नंबर फिफ्टीन अगर आपको कहना है कि हम अक्सर वहाँ जाते हैं, अक्सर की English क्या होती है? अक्सर की English होती है ऑफन ठीक है? ऑफन हम अक्सर वहाँ जाते हैं तो we go there often we go there यानी कि हम वहाँ जाते हैं अक्सर often we go there often कोई नहीं जानता क्यों, कोई नहीं जानता क्यों। Nobody knows why nobody knows why कोई नहीं जानता क्यों। Nobody knows why okay next sentence देखिए सेंटेंस नंबर सेवनटीन उसने ऐसा क्यों किया? उसने ऐसा क्यों किया? तो आप English में इसे बोलेंगे कैसे? आप कहें simple why did she do why did she do that ठीक है? Why did she do that why did she do that उसने ऐसा क्यों किया? कोई नहीं जानता क्यों? Nobody knows why we go there often हम अक्सर वहाँ जाते हैं।
नेक्स्ट सेंटेंस है सेंटेंस नंबर एटीन अगर आपको कहना है किसी से English में कि ऐसा ऐसा क्यों हुआ, ऐसा क्यों हुआ तो आप कैसे बोलेंगे? आप सिंपल कहें why did this happen happen यहाँ पे डिड लगा है तो आप हैपेंड नहीं बोलेंगे, आप कहेंगे happen why did this happen why did this happen okay next sentence देखिए सेंटेंस नंबर नाइनटीन हम घर क्यों नहीं जाते? हम घर क्यों नहीं जाते? Why don't we go home why don't we go home why don't we go home हम घर क्यों नहीं जाते? नेक्स्ट सेंटेंस सेंटेंस नंबर ट्वेंटी इसीलिए मुझे देर हो गई थी। कभी कभी जब हमें देर हो जाती है और हम किसी से कहते हैं कि इसीलिए हमें देर हो गई थी तो ये चीज़ English में कैसे बोलेंगे आप कहें that's why I was late that's why यानी कि इसीलिए that's why I was late यानी कि मुझे देर हो गई थी। That's why I was late इसीलिए मुझे देर हो गई थी। ओके चले मूव करते हैं नेक्स्ट सेंटेंस पे सेंटेंस नंबर ट्वेंटी वन अगर आपको कहना है किसी से, चले आप कोशिश कीजिएगा पहले इसे पॉज कर लीजिएगा और खुद से ट्राई कीजिएगा। अगर ना हो पाए तो आप इसे ऑन करके देखिएगा, ठीक है? तो ऐसे अगर आप प्रैक्टिस करेंगे तो आसानी के साथ बहुत ही अच्छे से प्रैक्टिस हो जाएगी। तुम अंदर क्यों नहीं आते? Why don't you come in why don't you come in why don't you come in आज आप व्यस्त क्यों हैं? Next sentence sentence number twenty two आज आप व्यस्त क्यों हैं? Why are you busy today? Why are you busy today? Why are you busy today? Next sentence sentence number twenty three यही कारण है कि मैंने नौकरी छोड़ दी। यही कारण है। तो आप कहें this is why this is why I quit the job तो आज की क्लास में बस इतना ही। अगर आप अपनी English को इम्प्रूव करना चाहते हैं तो एक बात ज़रूर ध्यान रखिएगा, जितना आप प्रैक्टिस करेंगे, जितना आप खुद से बोलेंगे, गलतियाँ होंगी, गलतियों से घबराइएगा नहीं। जितना आप प्रैक्टिस करेंगे, उतनी ही जल्दी आप आसानी के साथ English को बोल पाएँगे। तो आज की क्लास कैसी लगी? नेक्स्ट क्लास आपको अगर स्पेशली किसी टॉपिक पे चाहिए है तो आप ज़रूर कमेंट करके बता सकते हैं। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके बताएँ, अपने फ्रेंड के साथ शेयर करें। अगर अच्छी लगी हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो और इसी तरह की आपको वीडियोस देखनी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thanks for watching.